आपका भी दाखिल खारिज जो है वो बहुत दिनों से नहीं हुआ, परेशान है, दाखिल खारिज नहीं हो रहा है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं ना जिनका पचास साल हो गया है और अभी तक उनके जमीन का दाखिल खारिज नहीं हुआ। किन्हीं के पास जमीन की रजिस्ट्री है, किसी के पास जमीन खतियानी है, लेकिन फिर भी दाखिल खारिज नहीं हुआ। आखिर उनका दाखिल खारिज कैसे होगा? अब जो है जमीन अपने नाम पर कैसे होगा, उसके लिए क्या करना पड़ेगा, क्या प्रक्रिया है? बहुत सारे लोग जो हैं उनके पूर्वज जमीन खरीदे थे, जमीन खरीदने वाले दादा थे, है ना, परदादा थे, वही जमीन खरीदे, जमीन की रजिस्ट्री है, लेकिन अभी तक उसका दाखिल खारिज नहीं हुआ है। अगर दाखिल खारिज नहीं हुआ है तो उसका रसीद भी जो है वो नहीं कट रहा है। देखें, दाखिल खारिज प्रक्रिया में जो लोग नहीं जानते हैं वो जान लें कि होता क्या है कि जैसे ये जो जमीन का टुकड़ा है ये पहले मान लेते हैं अजय के नाम से, है ना, पहले अजय के नाम से था, अजय से जमीन को खरीदा गया आपके पूर्वज ने, यानी आप कह सकते हैं दादा ने खरीदा, परदादा ने खरीदा, ठीक है। तो दादा परदादा के नाम पर यह जमीन जो है रजिस्ट्री तो हो गया, जमीन क्या ये आप देख सकते हैं सेल डीड तैयार हो गया, लेकिन अब जो है सेल डीड तैयार होने के बाद सरकार आपसे टैक्स वसूलती है, राजस्व लेती है, तो उस राजस्व रिकॉर्ड में आपके दादा परदादा जो भी खरीदे होंगे उनका नाम दर्ज नहीं हो पाया, यानी अजय का ही नाम रह गया। तो अभी वर्तमान में अजय का ही नाम चल रहा होगा या उसके बेटे के नाम पर चला गया होगा, उसके पोते के नाम पर चला गया होगा। तो अब समस्या उत्पन्न हो रहा है, यानी अब देख रहा है कि नहीं विक्रेता तो अजय है और म्यूटेशन कराने वाला यानी जो है वो भी कोई और है, यानी वो भी उसके उत्तराधिकारी है। आज से नहीं पेंडिंग है म्यूटेशन, कई सालों से पेंडिंग है। तो इसलिए यहां पर समस्या उत्पन्न हो जाता है कि वर्तमान में जमीन जो बेचा गया पहले तो अजय के नाम से था, लेकिन अब जो है उनके उत्तराधिकारी के नाम पर ट्रांसफर हो गया। तो इसलिए यहां पर बार बार क्या होता है, म्यूटेशन रिजेक्ट हो जाता है, दाखिल खारिज नहीं हो पाता है। यानी दाखिल खारिज अगर हो जाता तो ये जो जमीन का टुकड़ा है जो बेचा गया, यानी इनके जो दादा परदादा हैं उनके नाम पर ये आ जाता और अजय का जो भी जमीन होगा, यानी अजय के पास जो भी जमीन होगा उससे उसको क्या करता, हटा दिया जाता, आप कह सकते हैं उससे माइनस कर दिया जाता, ठीक है। अगर एरिया में बात करें, डिसमिल हो, कट्ठा हो, गज हो या जो भी है, यानी जमीन को मेजर करने के लिए आपके क्षेत्र में, आपके राज्य में जो भी तरीका है, मान लेते हैं जितना भी जमीन है, अब ये पूरा जमीन में से ये जमीन इतना जो है वो बेचा गया, गज में बेचा गया, कट्ठा में बेचा गया, स्क्वायर फीट में बेचा गया, है ना। ये कौन बेचा? अजय ने बेचा। तो अजय का जो भी कागजात है उस कागजात में यानी ये अब जमीन माइनस हो जाना चाहिए। तो ये माइनस होगा कैसे? जब जो खरीदार है वो म्यूटेशन करवा लेगा, खरीदार जो है वो दाखिल खारिज करवा लेगा। अगर खरीदार दाखिल खारिज करवा लेता है तो फिर ये समस्या जो है उत्पन्न नहीं होगा। अब देखें कि ये दाखिल खारिज जो है आखिर होगा कैसे। अब वर्तमान में जमीन जो है इनके नाम कैसे ट्रांसफर होगा, यानी इनको अपने नाम पर जमीन कैसे प्राप्त होगा। और अगर दाखिल खारिज नहीं होता है तो इससे होने वाली समस्याएं क्या-क्या जो है, यानी क्या-क्या समस्या उत्पन्न हो सकता है, ये भी जरूर जान लें। देखें, इसमें सबसे बड़ा समस्या ये होता है कि जो यानी जमीन के पहले मालिक थे, जिनसे जमीन खरीदा गया, जिनका जमीन था, उनके उत्तराधिकारी वो जमीन को दोबारा बेच सकते हैं। यानी ये एक सबसे बड़ा समस्या उत्पन्न होता है। यानी अगर आप म्यूटेशन करवा लेते हैं तो ये कोई कुछ नहीं कर पाएगा, ठीक है। ये एक बड़ा समस्या होता है कि वो उत्तराधिकारी जो है, यानी एक बार उनके पिता ने बेचा और बाद में उनके बेटे ने बेचा, या ये भी हो सकता है कि जो उनके पोते हैं वो भी बेच सकते हैं। तो इसलिए ये बड़ा समस्या है, इस समस्या से आपको बचना है। लेकिन यदि आपका जो है दाखिल खारिज हो जाता है तो ये समस्या कभी उत्पन्न नहीं होगा। दूसरा यहाँ पर सबसे बड़ा समस्या ये है कि देखें, एक जो समय है उस टाइम पीरियड में अगर आपका म्यूटेशन हो जाता है तो ठीक है, नहीं तो अगर नहीं भी बेचा, अब विक्रेता का नाम हटकर उसके बेटा का नाम हो गया है। यानी अभी जो है, यानी विक्रेता का नाम जो है ना, नाम से अब वो क्या किया, प्रॉपर्टी को बांट बांट लिया है ना। बहुत सारे बेटे थे इनके, तीन बेटे थे, तो तीनों ये प्रॉपर्टी डिवाइड हो गया। अब यानी तीनों के बेटे के नाम पर ये जो है ना अलग अलग अब डिवाइड हो चुका है, तीन टुकड़ा में जमीन बट चुका है। अब आप कागजात लेकर जो है अप्लाई करते हैं तो अप्लाई करने के बाद जब जो रेवेन्यू ऑफिसर है वो वेरीफाई करते हैं, ये तो अब दूसरे के नाम पर चला गया, यानी ये तो अलग अलग नाम पर ये डिवाइड हो गया, जबकि आपने पूरी प्रॉपर्टी खरीदी थी। अब ये प्रॉपर्टी को डिवाइड कर कर जो विक्रेता है, है ना, विक्रेता के जो बच्चे हैं, बेटे हैं, उन, उनके नाम पर ये ट्रांसफर हो गया। तो यहाँ एक सबसे बड़ा समस्या है। यानी अब ये दोनों समस्या जो है, बेचने वाला समस्या और विक्रेता के नाम पर प्रॉपर्टी जो ट्रांसफर हो गया, दोनों के केस में, दोनों के केस में क्या होगा इस बात को आप समझ लें।
तो देखें, दोनों केस में कोई विकल्प नहीं बचता है, यानी विकल्प यहाँ अब कोई नहीं है। दोनों केस में क्या होगा कि जो प्रॉपर्टी है, जो संपत्ति है, यानी उसके लिए उसको अब जो है एक तरह से लड़ाई लड़नी पड़ेगी, कोर्ट का सहारा लेना पड़ेगा। यानी अगर बेच देता है या विक्रेता के नाम पर ट्रांसफर हो जाता है। अब देखें कि अगर बेच देता है, सबसे पहली बात है कि अगर बेच देता है तो आखिर क्या करना पड़ेगा। तो अगर जो है आपकी प्रॉपर्टी को दोबारा बेच दिया है तो फिर अगर यानी उसका सेल डीड तैयार हो गया है ना, तो आपको रजिस्ट्री जो हुआ है रजिस्ट्री को कैंसिल कराना पड़ेगा, यानी यहाँ पर जो है कैंसिल का जो है केस करना पड़ेगा। तो एक ये विकल्प है, यानी जो सेल डीड तैयार हुआ उसका कैंसिलेशन के लिए आपको अब जो है प्रक्रिया करना पड़ेगा, जो कि आप कर सकते हैं और आपके पक्ष में फैसला भी होगा। यानी ये आप मत सोचें कि आपके पक्ष में फैसला नहीं होगा, इसलिए कि हमारा कानून यही कहता है कि जिसके पास एक बार सेल डीड आ गया, यानी जिसके पास एक पहले से सेल डीड है, कानूनी तौर पर उसी का मान्यता है। और अगर जो है विक्रेता, विक्रेता के जो उत्तराधिकारी हैं, जो वंशज हैं, वो उस प्रॉपर्टी को या विक्रेता द्वारा या विक्रेता के वंशज द्वारा उस प्रॉपर्टी को अगर दोबारा बेचा गया तो ये पॉसिबल नहीं है, ये एक जालसाजी है, ये आप कह सकते हैं कि एक फ्रॉड करना हो गया। तो ये यहाँ पर जो है आप चाहे तो इसको कैंसिल करवा सकते हैं। अब विक्रेता के उत्तराधिकारी के नाम, यानी विक्रेता का ये जो बेटा है, ये जो बेटा है, ये जो बेटा है, इसके नाम पर जो भी प्रॉपर्टी ट्रांसफर हो गया है, यानी म्यूटेशन करा लिया। पहले विक्रेता के नाम से म्यूटेशन था और अब, अब जो है बेटे के नाम से दिखा रहा है। तो अभी क्या करना पड़ेगा कि अभी आपको इसका जो है कैंसिलेशन करवाना पड़ेगा। यानी अब देखें, यानी रजिस्ट्री को कैंसिल कराने के लिए आपको सिविल कोर्ट में केस करना पड़ेगा, यानी सिविल कोर्ट जाना होगा, तभी आप जो है सेल डीड को कैंसिल करा सकते हैं। अगर कोई भी व्यक्ति आपके साथ फर्जीवाड़ा किया है, धोखा किया है, गलत तरीके से रजिस्ट्री कर दिया है। लेकिन अब यहां पर है कि रजिस्ट्री नहीं किया है दोबारा, ठीक है, यानी वो अब क्या हो गया है कि उसके बेटे के नाम से प्रॉपर्टी शो कर रहा है और इसलिए इनका म्यूटेशन जो है वो बार बार रिजेक्ट हो जा रहा है। तो उस केस में जो है ना, विक्रेता का नाम जो है से विक्रेते के बेटे के नाम से जो म्यूटेशन हुआ है, तो म्यूटेशन कैंसिलेशन का केस करना पड़ेगा और उसके लिए आप जो यहाँ पर जो है जिला कलेक्टर के पास आप कह सकते हैं एडीएम कोर्ट में, है ना, आप केस फाइल कर सकते हैं। यानी दूसरा यहाँ पर क्या हो गया, दूसरा केस कहाँ होगा, यानी आपके जिला में होगा। जिला जो एक तरह से रेवेन्यू कोर्ट है वहां पर आप कर सकते हैं।
तो वहां पर क्या होगा, वहां पर आपको म्यूटेशन कैंसिलेशन का जो है केस करना है कि जो आपका ये म्यूटेशन दाखिल खारिज हो गया है, यानी आप कह सकते हैं जमाबंदी को ही कैंसिल करना है, वो भी तीनों का, ठीक है। और ये जमीन फिर जो है विक्रेता के नाम पर आएगा, फिर आपका म्यूटेशन होगा। या आपके पक्ष में अगर फैसला होता है तो उस आधार पर इनके, इनका जो भी एक तरह से जमाबंदी है उनसे प्रॉपर्टी को माइनस किया जाएगा। लेकिन देखें अभी क्या होता है ना कि हर जो भी आपका स्टेटमेंट है उसको वेरीफाई किया जाएगा, ठीक है। आपका यहाँ पर सेल डीड है, आपके पास वर्तमान में इस जमीन का दखल है, सारा कुछ मौजूद है। उसके बाद जो है ना ये आपको वेरीफाई किया जाएगा, यानी कहने का मतलब है आप अपना पक्ष रखेंगे, आपके साथ क्या समस्या है, आपके डॉक्यूमेंट को वेरीफाई किया जाएगा। अगर लगेगा कि नहीं सही है तो फिर आपके पक्ष में फैसला होगा। दो सिचुएशन उत्पन्न होता है, एक सिचुएशन आपका हो गया कि अगर दोबारा बेच दिया, दूसरा कि उसके नाम ट्रांसफर हो गया, तो अब ये जमीन आपके नाम जो है, यानी ये दो समस्या में से कोई समस्या नहीं है, मतलब ना बेचा गया है ना विक्रेता का बेटा के नाम ट्रांसफर हुआ है, विक्रेता का ही नाम दर्ज है। तो आज आपको अप्लाई करना चाहिए। आपके पास सेल डीड है, विक्रेता के खाते में जमीन है और विक्रेता के खाते से उठाकर आपके खाते में रख दिया जाएगा, यानी तब आपको सोचने की जरूरत नहीं है, आपको कोई समस्या यहां पर अब होगा ही नहीं। इसलिए कि अब जो है ना ये विक्रेता जो है उसी के नाम पर जमीन है और आप अपने नाम पर अगर म्यूटेशन कराना चाहते हैं तो आप आपको अब सिर्फ ऑनलाइन जो है वो अप्लाई करना है। आपके राज्य में अगर ऑफलाइन अप्लाई होगा तो आपको ऑफलाइन अप्लाई करना है, अप्लाई करके उस प्रॉपर्टी को आप प्राप्त कर सकते हैं। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा वीडियो को लाइक जरूर कर दें, चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।